देखिए दोस्तों, आपसे इस तरीके के सवाल काफ़ी लोग पूछते हैं कि ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह कैसे लिखा जाएगा। आपने देखा भी होगा, कई लोग आपसे पूछे होंगे और आपने सुना भी होगा कि कई लोग आपसे पूछते हैं कि इस तरीके के सवाल को कैसे अंकों में लिखा जाएगा, इसको अंकों में लिख के बताइए, और आप उसका सही जवाब नहीं दे पाते हैं। आपसे कई बार पूछा जाता है, कई बार आपने इस तरीके के सवाल सुने होंगे। तो आज हम इसको क्लियर करते हैं कि आप इसे अंकों में कैसे लिख सकते हैं सही तरीके से। चलिए बात करते हैं इसकी कि ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह कैसे लिखा जाएगा। तो आपको जब कहा जाता है लिखने के लिए तो आप लिखना स्टार्ट करते हैं और आप लिखने की कोशिश करते हैं ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह। अब आपने सोचा कि हमने जो लिख दिया ये बिल्कुल सही लिखा हुआ है, लेकिन जब इसे चेक किया जाता है तो होता क्या है दोस्तों, ये हो जाता है गलत। देखिए इकाई, दाही, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, ये किस में पहुंच जाता है? लाख में। जबकि हमको निकालना किस में है? हजारों में, यानी हजार तक ही निकालना है। ये तो लाख में चला गया, ये हो गया गलत। अब देखिए ये जो होता है ये होता है इकाई, ये होता है दहाई, ये होता है सैकड़ा, ये हजार और ये दस हजार। तो हमें निकालना है दस हजार तक, लेकिन ये किस में चला गया? लाख में, ये चला गया लाख में। तो ये यहीं पे क्या हो जाता है? गलत हो जाता है। अब क्या किया जाए कि ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह कैसे लिखा जाए, चलिए हम आपको बताते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू, जिससे आप समझ जाएंगे आसानी से। आपसे कहा जाए कि हमें तीन हज़ार तीन सौ तीन लिख के बताइए अंकों में, तो आप क्या करेंगे, तीन हज़ार तीन सौ तीन लिख देंगे। कितना लिख देंगे? तीन हज़ार तीन सौ तीन। तो तीन हज़ार तीन सौ तीन जैसे ही आप लिखेंगे तो इसको जो है कुछ लोग पढ़ते हैं तैंतीस सौ तीन। तो ये जो तैंतीस सौ तीन पढ़ते हैं वो लोग इसको बिल्कुल गलत पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि जब भी कोई मान सैकड़े से, यानी इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा तक तो सही बात है, जैसे ही हजार में जाता है तो हजार से ऊपर सौ में नहीं पढ़ा जाता है। जैसे ग्यारह सौ, तो ग्यारह सौ नहीं पढ़ा जाता है, एक हज़ार एक सौ पढ़ा जाता है सही तरीके से। जैसे क्या लिखा हुआ है, ये ये लिखा हुआ है एक हज़ार एक सौ, इसे पढ़ा जाता है सही तरीके से, लेकिन इसको लोग पढ़ते हैं ग्यारह सौ, ये होता है गलत। हम कहें आपसे कि तैंतीस सौ जो पढ़ते हैं, जिसको तैंतीस सौ तीन, यानी तीन हज़ार तीन सौ तीन को और दूसरे तरीके से किस तरीके से लिखा जा सकता है। तो दूसरा तरीका इसको अगर हम कहें कि आपको लिख के बताना है तो आप क्या करेंगे, इसको लिख सकते हैं तीन हज़ार और तीन सौ और तीन। तो ऐसे आप जब इसको लिखेंगे तो उतना ही आ जाएगा कितना, तीन हज़ार तीन सौ तीन। तो इतनी बात आपको समझ में आई होगी। जैसे आप कहीं पर बैंक में जब पैसा निकालने जाते हैं, अगर आपको एक हज़ार सात सौ रुपया निकालना है, वहाँ पे आपने इसे हिंदी में भरा, क्या भर दिए, सत्रह, सत्रह सौ रुपये। कितना, सत्रह सौ रुपये। तो जैसे ही आप सत्रह सौ रुपये भरते हैं तो ये हो जाता है गलत, जबकि इसे हिंदी में आपको सही तरीके से लिखना है एक हजार, एक हजार सात सौ, सात सौ रुपये। अगर इसको इस तरीके से आप भरते हैं तो ये हो जाता है सही और ये गलत होता है। तो आपको समझ में आया होगा। आपको बस ध्यान क्या रखना है कि जब भी सैकड़ा चलता है सौ से लगाकर नौ सौ तक, कितने तक, नौ सौ तक, और जैसे ही इसमें हम एक सैकड़ा और जोड़ देते हैं सौ, कितना, एक सौ, तो ये बदल जाता है एक हज़ार में। किसमें, एक हज़ार में बदल जाता है। अब जितना भी हज़ार से ऊपर सैकड़ा जुड़ता है वो अलग सैकड़ा पढ़ा जाता है। ऐसे नहीं पढ़ सकते कि इसमें अगर एक हज़ार में हम कितना जोड़ दें, दो सौ जोड़ दें ऐसे, तो हम इसको बारह सौ पढ़ेंगे। इसको बारह सौ नहीं, एक हज़ार दो सौ पढ़ा जाता है, यानी एक हज़ार दो सौ इसको पढ़ेंगे। ये होता है सही तरीका। अगर हम इसको बारह सौ कहेंगे तो ये होता है गलत। अब आपका डाउट क्लियर हुआ होगा दोस्तों। अब आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होना चाहिए, आप इतना समझ गए होंगे। अब बात करते हैं ग्यारह हजार ग्यारह सौ ग्यारह की। तो देखिए इतने की अगर हम बात करें ग्यारह हजार की, तो जो हज़ारों में वैल्यू चलती है वो आप लिख सकते हैं ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार, जो भी हो वो आप लिख सकते हैं। उसके बाद बात आती है ग्यारह सौ की। तो ग्यारह सौ की मतलब इसको हम क्या करेंगे, एक हज़ार और प्लस सौ में तोड़ के लिख लेंगे, इस तरीके से लिख सकते हैं। तो ये कितना लिखा हुआ है, एक हज़ार एक सौ, समझ रहे हैं। हम क्या करेंगे, एक हज़ार एक सौ लिखेंगे और साथ में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ग्यारह, तो हम यहाँ पे ग्यारह भी लिख लेंगे, समझ रहे हैं। ये हो गया ग्यारह सौ यानी एक हज़ार एक सौ। सही तरीके से क्या पढ़ेंगे इसको, एक हज़ार एक सौ। तो यहाँ पे लिखेंगे हम एक हज़ार और प्लस सौ और प्लस ग्यारह। तो देखिए आप क्या करेंगे, जोड़ेंगे zero plus zero plus zero plus एक कितना आ जाएगा, एक। Zero plus zero plus zero plus एक कितना आ जाएगा, एक। जीरो प्लस जीरो प्लस एक कितना आ जाएगा, एक।
एक प्लस एक कितना हो जाएगा दो, और एक ये ऐसे ही लिख देंगे, कितना आ जाएगा बारह हजार एक सौ ग्यारह। अब देखिए दोस्तों आपका डाउट क्लियर हुआ होगा और आप समझ गए होंगे कि ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ ग्यारह को कैसे लिखा जाता है। यहीं से आपको पता चला होगा कि देखिए ये है ग्यारह हज़ार, ये हो गया ग्यारह हज़ार, ये है ग्यारह सौ यानी एक हज़ार एक सौ, यानी इसमें एक हज़ार भी छिपा हुआ है और एक सौ भी छिपा हुआ है, और ये प्लस ग्यारह, तो इसको जोड़ेंगे आ जाएगा बारह हज़ार एक सौ ग्यारह। तो दोस्तों हमारा ट्रिक आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो डाले जाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।